अगर आप सिल्वर माइक्रो में शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हो और नहीं जानते कहां पर बाइंग करे, कहां पर सेलिंग करे और क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या टारगेट रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। हेलो फ्रेंड्स, मैं anil आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल technical trading में बहुत स्वागत करता हूं। आज तारीख है 31-Dec-2022, time हो रहा है दोपहर के दो बज के दो मिनट और आज दिन है Saturday. फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी सिल्वर माइक्रो की, जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी। फ्रेंड्स, आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना, ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है, तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखें ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत डेंजरस हो सकता है। आज बात करेंगे सिल्वर माइक्रो की, जिसका कॉन्ट्रैक्ट है फरवरी का। सिल्वर माइक्रो जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग उनहत्तर हजार तीन सौ दस रुपये के आसपास और इसका लेटेस्ट हाई पोस्ट हुआ है तिहत्तर हजार साठ रुपये और इसका लेटेस्ट लो पोस्ट हुआ है बावन हजार छह सौ छियासठ रुपये का। फंडामेंटल व्यू की बात की जाए तो अमेरिका में आर्थिक मंदी आने की संभावना, डॉलर इंडेक्स में करेक्शन और कोरोना न्यूज, इन सारी बातों का असर सिल्वर माइक्रो के ऊपर देखने को मिल सकता है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस ऊपर जा सकता है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट, पहला सपोर्ट अड़सठ हजार आठ सौ पचास रुपये, दूसरा सपोर्ट अड़सठ हजार चार सौ रुपये और तीसरा सपोर्ट सड़सठ हजार चार सौ साठ रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट के नीचे ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात की जाए तो रेजिस्टेंस यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस नीचे जा सकता है। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस, पहला रेजिस्टेंस उनहत्तर हजार आठ सौ पचास रुपये, दूसरा रेजिस्टेंस सत्तर हजार दो सौ पचास रुपये और तीसरा रेजिस्टेंस सत्तर हजार सात सौ तीस रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है।
अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस के ऊपर ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है। अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे। मंथली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। और अगर डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो करना क्या चाहिए, आइए देखते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, जो बाय है उनके लिए सलाह रहेगी, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी अपनाएं, क्योंकि बाजार अभी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। करेंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क चार सौ साठ रुपये और रिवॉर्ड पाँच सौ चालीस रुपये के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग लेवल जो है करेंट प्राइस उनहत्तर हजार तीन सौ दस रुपये से चार सौ साठ रुपये नीचे यानी अड़सठ हजार आठ सौ पचास रुपये के आसपास बाइंग करें। टारगेट रहेगा उनहत्तर हजार आठ सौ पचास रुपये का। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा सत्तर हजार दो सौ पचास रुपये का और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा अड़सठ हजार छह सौ अठहत्तर रुपये का। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने टॉप लेवल पे ऑलरेडी बाय किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी अड़सठ हजार आठ सौ पचास रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी नीचे चला जाता है तो आप अड़सठ हजार चार सौ रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है और अभी मेजर ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, ट्रेडिंग अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाएं, क्योंकि बाजार अभी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। करेंट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क पाँच सौ चालीस रुपये और रिवॉर्ड चार सौ साठ के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं तो सेलिंग लेवल जो है करेंट प्राइस उनहत्तर हजार तीन सौ दस रुपये से पाँच सौ चालीस रुपये ऊपर यानी उनहत्तर हजार आठ सौ पचास रुपये के आसपास सेलिंग करें। टारगेट रहेगा अड़सठ हजार आठ सौ पचास रुपये का। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा अड़सठ हजार चार सौ रुपये का और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा सत्तर हजार पच्चीस रुपये का। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने लोअर लेवल पे ऑलरेडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी उनहत्तर हजार आठ सौ पचास रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी ऊपर चला जाता है तो आप सत्तर हजार दो सौ पचास रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है।
और अभी मेजर ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। ओवरऑल ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा, बाय ऑन डिप्स करके चले लेकिन स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ। आने वाले दिनों में बाय साइड टारगेट उनहत्तर हजार आठ सौ पचास रुपये और सत्तर हजार दो सौ पचास रुपये और सत्तर हजार सात सौ तीस रुपये के आसपास देखने को मिलेंगे। सेल साइड टारगेट अड़सठ हजार आठ सौ पचास रुपये और अड़सठ हजार चार सौ रुपये और सड़सठ हजार चार सौ साठ रुपये के आसपास देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय जरूर लें, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान ना हो और इस फाइनेंशियल मार्केट में सही गलत की समझ जरूर रखें और आपके प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छे से मेंटेन करें। अपनी ट्रेडिंग में बैक टेस्टिंग या पेपर ट्रेडिंग जरूर करें, उसके बाद ही ट्रेडिंग करें। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। साथ में घंटी के बेल आइकॉन को ऑल पे सेट करना न भूलें ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।